Encounter with a ghost, ghost का मतलब होता है भूत, एनकाउंटर का मतलब होता है मुठभेड़, ठीक है, यानी कि एक भूत से मुठभेड़, एक भूत से मुठभेड़। वन नाइट, एक रात, पैट्रिक सॉ, पैट्रिक ने देखा ए हॉरर मूवी, हॉरर का मतलब होता है डरावने, ठीक है, विथ हिज पेरेंट्स, अपने माता पिता के साथ। पेरेंट्स का मतलब क्या होता है? माता पिता, ओके, यानी कि अपने माता पिता के साथ एक डरावनी मूवी एक रात पैट्रिक ने देखा। अरे समझ में, एक रात पैट्रिक ने एक डरावनी मूवी अपने माता पिता के साथ देखा। ही फेल्ट, उसे महसूस हुई या फिर उसे लगा, थ्रस्टी यानी कि प्यास, ठीक है, थ्रस्टी का मतलब क्या होता है? प्यास, यानी कि ही फेल्ट थ्रस्टी, उसे प्यास लगी, एंड वेंट, और गया, टू द किचन, रसोई में, ठीक है, यानी कि उसे प्यास लगी और रसोई में गया, to fetch a glass of water, एक गिलास पानी लेने के लिए। टू लेजी, बहुत आलसी, और टू पुट ऑन लाइट्स, ठीक है, देखिए बिजली जलाने में टू लेजी, बहुत आलसी होने के कारण, पैट्रिक ग्रॉब्ड, पैट्रिक जाने लगा, हिज वे, अपने रास्ते, टू द किचन, रसोई के, ठीक है, देखिए पैट्रिक जो है और रसोई के अपने रास्ते जाने लगा। एट दैट वेरी मोमेंट, इसका मतलब होता है उसी वक्त, उसी क्षण, उसी समय, ओके। एट दैट मोमेंट का मतलब क्या होता है? उसी वक्त। हिज मदर, उसकी माँ, टू का मतलब होता है टी डब्ल्यू का, टू का मतलब होता है भी, ओके, यानी कि उसकी माँ भी हैड गोट अप, जाग गई, उठ गई, टू क्वेंच, बुझाने के लिए, हर थ्रस्ट, अपनी प्यास, ओके, यानी कि उसी वक्त उसकी माँ भी जाग गई टू क्वेंच हर थ्रस्ट, अपनी प्यास बुझाने के लिए। बिकॉज ऑफ डार्कनेस, डार्कनेस का मतलब क्या होता है? अंधेरा, ओके, यानी कि अंधेरा के कारण, बिकॉज ऑफ डार्कनेस, अंधेरा के कारण, पैट्रिक वॉक्ड, ठीक है, पैट्रिक गया स्ट्रेट यानी कि सीधा, ठीक है, पैट्रिक सीधा गया इनटू हिज मदर, अपनी माँ के पास, ठीक है, यानी कि अंधेरा होने के कारण पैट्रिक सीधे अपनी माँ के पास गया। हिज माइंड, उसकी दिमाग, वाज स्टिल, स्टिल का मतलब होता है अभी भी, स्टिल का मतलब क्या होता है? अभी भी, यानी कि उसकी दिमाग अभी भी थी बिजी यानी कि व्यस्त, उसकी दिमाग वाज स्टिल बिजी, अभी भी व्यस्त थी, with the horror movie, horror का मतलब मैंने क्या बताया था? डरावने, ठीक है, यानी कि डरावनी मूवी के साथ उसका दिमाग अभी भी व्यस्त थी। ही थॉट, उसने सोचा या फिर उसे लगा, डैट के, ठीक है, उसे लगा कि he was face to face, उसकी सामना हो गई है, he was face to face, उसकी सामना हो गई है, विद ए घोस्ट, एक भूत के साथ, ठीक है, देखिए उसे लगा कि, आ, उसकी सामना जो है एक भूत से हो गई है। एंड स्टार्टेड स्क्रीमिंग, स्क्रीमिंग का मतलब है चिल्लाना, स्टार्टेड मतलब शुरू कर दिया, ठीक है, यानी कि चिल्लाना शुरू कर दिया। हिज फादर, उसके पिताजी, केम आए रनिंग, दौड़ते हुए, ठीक है, उसके पिताजी केम रनिंग, दौड़ते हुए आए, and switch on the lights, और बिजली जो है जला दी। व्हेन ही सॉ, जब उसने देखा, हिज मदर, अपनी माँ को, स्टैंडिंग, खड़े हुए, in front of, in front of का मतलब होता है के सामने, ठीक है, हिम यानी कि उसके, अरे इसमें देखिए उसके पिताजी दौड़ते हुए आए और जो है बिजली जला दी। जब उसने देखा अपनी माँ को standing in front of him, उसके सामने खड़े हुए, He felt relieved, ठीक है, उसे महसूस हुई। रिलीफ्ड का मतलब होता है राहत, ठीक है, रिलीफ्ड का मतलब होता है राहत, यानी कि ही फेल्ट रिलीफ्ड, उसे राहत महसूस हुई। एंड वेंट, और चला गया, टू हिज रूम्स, अपने कमरे में, टू स्लीप, सोने के लिए, ठीक है, और अपने कमरे में सोने के लिए चला गया।
सो गाइज, इस शॉर्ट englishstory का English to Hindi ट्रांसलेशन यहीं पे समाप्त होती है। मैं आशा करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए होंगे। आपको स्टोरी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और डेली इस प्रकार के अंग्रेजी के, अ, अध्ययन से आप अपने english लैंग्वेज में इंप्रूव ला सकते हैं। और मिलते हैं इसी के शानदार स्टोरी के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, बहुत सारे प्यार, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।
If you like the video, do like, comment, share and subscribe.